तो welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं आज के आप सभी के धमाकेदार और प्यारी सी क्लास में SSC MTS के 2024 में आने वाले एग्जाम के लिए। स्टूडेंट, अगर आप सभी SSC MTS एग्जाम की प्रिपेयर कर रहे, तैयारी कर रहे हैं, अगर आप सभी अपने सुनिश्चित अपने सफलता को सुनिश्चित करना चाहते हैं तो आज की क्लास आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट आज की इस क्लास के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं SSC MTS एग्जाम 2024 के लिए प्रीवियस क्वेश्चन पेपर के बारे में, जो पिछले 15 साल में सबसे ज़्यादा बार पूछे जाने वाले प्रश्नों में से एक है। और आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग सभी प्रश्नों को घोल करके जाइएगा, सारे प्रश्न को याद करके जाइएगा, सारे प्रश्न को राटा मार कर जाइएगा, क्योंकि आज की क्लास आप सभी के लिए और क्वेश्चन काफी ज्यादा जबरदस्त होने वाले। और यहाँ पर मैं आपसे बता दूं कि प्रीवियस क्वेश्चन करने के आखिर बेनिफिट क्या होते हैं। तो प्रीवियस क्वेश्चन करने के बेनिफिट आप सभी की ये होगा कि आप सभी को एक अच्छा गाइडलाइन मिल पाएगा कि आखिर यार कैसा प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है ना। चलिए पहले क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। आप सभी का पहला प्रश्न क्या दिया गया, ध्यान दीजिएगा। तो जैसा कि स्टूडेंट आप लोग देख पा रहे हैं कि सारे प्रश्न आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट एंड एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया है और इस क्लास के साथ साथ इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी लिया गया है। एक क्वेश्चन के साथ साथ बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस लिए गए हैं जो कि आप सभी के उससे सॉल्व होने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आप सभी के पहले क्वेश्चन के साथ। और मैं आप सभी को 100% गारंटी देता हूं कि अगर आप सभी ने आज की इस क्लास को देख लिया ना तो आप लोग भाई यार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर अप करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित में से किस शहर में एक बंदरगाह पाया गया है? सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित में से किस शहर में एक बंदरगाह पाया गया है? ऑप्शन नंबर ए में चन्हुदड़ो, बी में धोलावीरा, सी में लोथल और डी में कालीबंगा। राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि लोथल आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट से। और मैं आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट इसलिए लाया, मैं भी बाकी टीचर्स के जैसे, बाकी फैकल्टी के जैसे मैं भी सिर्फ आपसे के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा सकता था, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन यहाँ पर आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लाने के पीछे के जो मेन रीजन्स है, आप लोग एक प्रश्न से 20 प्रश्नों की याद कर सकते हैं। ये आपसे के बेनिफिट होने वाला है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करने का, ठीक है ना।
इंपोर्टेंट पॉइंट्स कह रहे हैं कि लोथल सिंधु घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण बंदरगाह स्थल था। यह गुजरात के अहमदाबाद जिले में जिला में भोगवा नदी के किनारे स्थित है। पहला बात कि आपसी के जो लोथल है वो आपसी गुजरात में स्थित है और ये अहमदाबाद जिला के भोगवा नदी के किनारे है। यहाँ से वृत्ताकार तथा चौ चौकोर अगिन देवी का चावल के दाने आदि प्राप्त हुए थे। सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह लोथल, रंगपुर, सुरकोटदा और आप प्रभास पाटन जो पश्चिमी एशिया से व्यापार का प्रमुख स्थल था। चन्हुदड़ो पाकिस्तान के सिंध प्रांत मोहनजोदड़ो से 130 किलोमीटर दक्षिण में स्थित है। धौलावीरा गुजरात में कच्छ जिले और कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन को बात करते हैं। आप सभी का सेकेंड नंबर क्वेश्चन है। आप सभी के एक क्वेश्चन करने में I think दो मिनट या एक मिनट जा रहा है तो वो सही है, लेकिन आप लोग जो बेहतरीन तरीके से जो क्वेश्चन याद कर रहे हैं वो आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी बात हो जाती है। ठीक है ना। अगला प्रश्न है कि दक्षिण भारत में सैन्य अभियान शुरू करने वाला दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान कौन था? दक्षिण भारत में सैन्य अभियान शुरू करने वाला दिल्ली का सल्तनत दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान कौन था? तो ये हो जाएगा आप सभी के अलाउद्दीन खिलजी हो जाएगा option number D, sorry option number C हो जाएगा, अलाउद्दीन खिलजी हो जाएगा। ठीक है ना। यहाँ पर ऑप्शन नंबर थोड़ा सा मिस्टेक है तो आप लोग देख लीजिएगा। यहाँ पर आप सभी के ऑप्शन नंबर डी नहीं ऑप्शन नंबर सी होगा, जो कि आप सभी के करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए अगले को आ, इसके इंपोर्टेंट पॉइंट्स की ओर बात करते देखिए इंपोर्टेंट पॉइंट्स करें कि दक्षिण भारत में सैन्य अभियान शुरू करने वाला दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी था। उस समय दक्षिण भारत में तीन महत्वपूर्ण शक्तियां थी, देवगिरी के यादव, दक्षिण पूर्व तेलंगाना के काकतीय तथा द्वार समुद्र के होयसल। अलाउद्दीन खिलजी के ये तीनों अभियान सफल रहे। ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन को बात करते हैं। आप सभी का थर्ड नंबर क्वेश्चन है कि गोवा की लड़ाई किस वर्ष में लगी थी? ये भी क्वेश्चन आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है और ये आप सभी को बहुत कुछ देकर जाने वाला क्वेश्चन। तो गोवा की लड़ाई की बात करते हैं तो आप सभी के 1510 में ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए इसके इंपोर्टेंट पॉइंट्स की बात करते देखिएगा ध्यान से। करें कि गोवा की लड़ाई 1510 ईस्वी में लड़ी गई थी। वर्ष 1510 में पुर्तगालियों ने अल्ब अल्बुकर्क के नेतृत्व में सत्तारूढ़ बीजापुर के सुल्तान यूसुफ आदिल शाह को पराजित कर उससे उस उनसे गोवा को जीत लिया था। पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक अल्बुकर्क गवर्नर को माना जाता है, ठीक है ना। तो ये था आपसे के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। चलिए अगले क्वेश्चन को बात करते हैं। उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप सभी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। अगला क्वेश्चन है कि मौर्य साम्राज्य काल साम्राज्य काल से कुछ समय पूर्व लगभग कितने वर्ष पहले चीन में सम्राटों ने विशाल दीवार यानी ग्रेट वॉल का निर्माण किया था? यह जगह उसी का चौबीस वर्ष चौबीस वर्ष हो जाएगा, चौबीस सौ वर्ष, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए इसके इंपोर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लेते तो कह रहा है कि चीन की दीवार ग्रेट वॉल चाइना का निर्मित तीसरा शताब्दी ईसा पूर्व से सम्राट किन शी हुआंग द्वारा आरंभ किया गया था, जिसका समय मौर्य साम्राज्य काल से कुछ समय पूर्व लगभग इतना वर्ष पहले का था। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को बात करते हैं। फाइव नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान का संरचनात्मक भाग भाग ढांचा काफी हद तक के अधिनियम से लिया गया है। तो फाइव नंबर क्वेश्चन आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ पैंतीस यानी कि ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को और बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके कवर कर लेते हैं कि भारतीय संविधान का संरचनात्मक संरचनात्मक भाग ये ढांचा काफी हद तक उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम से लिया गया है। संविधान के तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद में से लगभग 250 अनुच्छेद ऐसे हैं जो अनु जो 1935 के अधिनियम से ही से या तो शब्द स से आ, ले लिए गए हैं या फिर उनके थोड़े बहुत परिवर्तन के साथ लिया गया है, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन को बात करते हैं। आप सभी का सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि 1813 के चार्टर्स अधिनियम ने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासक को अगले बढ़ा दिया था वर्षों तक के लिए।
तो ये आप सभी के 20 वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया था। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके इंपोर्टेंट पॉइंट्स कवर करते कर रहे कि 1813 के चार्टर अधिनियम ने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी शासक को अगले 20 वर्षों तक के लिए बढ़ा दिया गया था। इस अधिनियम ने भारत के साथ व्यापार के मामले में ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया तथा भारत में शिक्षा के प्रचार प्रचार प्रसार के लिए प्रतिवर्ष एक लाख रुपए का अनु, अनुदान प्रदान किया। इस अधिनियम के तहत ईसाई मिशनरी को धर्म का प्रचार करने की अनुमति दी गई थी। चलिए अगले क्वेश्चन को बात करते हैं। आप सभी का नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा सेवन नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में निम्नलिखित में से ब्रह्मांड के लिए दूसरा शब्द कौन सा है? तो सेवन का जगह से यानी कि कॉस्मोस। इसका इंपोर्टेंट पॉइंट इसके ब्रह्मांड शब्द लैटिन भाषा के यूनिवर्स से लिया गया है। यूनिवर्स यूनिवर्स यूनिवर्सम से लिया गया है। ब्रह्मांड का निर्माण महाविस्फोटक यानी बिग बैंग से हुआ है। ब्रह्मांड के कई नाम हैं जिसमें एक कॉस्मोस भी ब्रह्मांड का पर्यायवाची शब्द हो जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है आप सभी का एट नंबर की निम्नलिखित में से किस त्योहार के नाम से उबालना या उबालना का अर्थ जुड़ा है? एट का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि पोंगल हो जाएगा। करे कि इंपोर्टेंट पॉइंट्स करे कि दक्षिण भारत में धान की फसल काटने के बाद लोग अपनी प्रसन्नता प्रकट करने के लिए पोंगल का त्यौहार मनाते हैं। पोंगल का वास्तविक अर्थ होता है उबालना उबलना। एक दिन गुड़ और चावल उबालकर सूर्य को चढ़ाया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन को और बात करते हैं। नाइन नंबर की विभिन्न स्तरों पर विभिन्न प्रजातियों के ऊर्ध्वाधर वितरण को कहते हैं। नाइन का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि स्तर विन्यास कहते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर आप लोग इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर अप कर लीजिएगा क्योंकि हमारे पास क्वेश्चन बहुत ज़्यादा और समय बहुत कम है, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। आप सभी का दस नंबर क्वेश्चन है कि कंप्यूटर में इनपुट के बाद जानकारी क्या का, क्या कहलाती है। करें कंप्यूटर में इनपुट के बाद जानकारी क्या कहलाती है, तो दस का हो जाएगा डी यानी कि आंकड़ा, आंकड़ा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए इसके थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लेते हैं। करें कंप्यूटर डेटा, कंप्यूटर डाटा द्वारा प्रोसेस या स्टोर की गई जानकारी, यह जानकारी टेक्स्ट, टेक्स्ट, चित्र, audio, audio clip, video clip, software program या अन्य प्रकार के डेटा के रूप में हो सकता है। कंप्यूटर डेटा को कंप्यूटर के सीपीयू द्वारा प्रोसेस, प्रोसेस किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा निक्षेप के औपचारिक स्रोतों में सम्मिलित है? ग्यारह का जगह आप सभी का बी यानी कि सहकारिता। करें कि अनेक व्यक्ति संस्थाओं द्वारा किसी समान उद्देश्य की प्राप्ति के लिए मिलकर प्रयास करना ही सहकारिता कहलाता है। ठीक, इस चीज़ को याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी का बारह नंबर के हरियाणा राज्य में रजिया सुल्तान का मकबरा किस निर्माण सामग्री से निर्मित है? तो ये जगह उसी के पक्की ईंटों से, पक्की ईंटों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए करें कि हरियाणा राज्य के कैथल जिले में रजिया सुल्तान का मकबरा पक्की हुई ईंट और चूने के गारे से निर्मित है। इल्तुतमिश की पुत्री रजिया सुल्तान 1236 से 1240 गुलाम वंश की शासिका थी, थी। वह दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर बैठने वाली पहली महिला थी। दिल्ली सल्तनत पर बैठने वाली पहली महिला थी। इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है कि बक्सर के युद्ध में अंग्रेज अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो तेरह का हो जाएगा आप सभी का सी यानी कि हेक्टर मुनरो। यहाँ पर करें कि बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौसठ ईस्वी में हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना और मीर कासिम के नेतृत्व में अवध नवाब शुजा उल दौल दौला तथा मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेनाओं के बीच लड़ी गई थी। इस युद्ध में बंगाल में अंग्रेजों की राजनीतिक और सैन्य सर्वोच्चता स्थापित हो गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन आप सभी का चौदह नंबर की मीर कासिम का नाम भारत के निम्नलिखित में से किस युद्ध से संबंधित है? तो चौदह का जगह यानी कि बक्सर का युद्ध से संबंधित है। कह रहे कि बक्सर का युद्ध यही वो ठीक है ना, इस चीज़ को कवर कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध स्थल आंध्र प्रदेश के वेंगी क्षेत्र में स्थित नहीं है? तो पंद्रह का जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि चौखड़ी।
यहाँ पर देखिए इसके कई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिए गए, आप लोग इसको कवर अप कर लीजिएगा, ठीक है ना। एक बार स्क्रीनशॉट लेकर के या वीडियो पॉज करके आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा इसको। अगला करें कि बौद्ध काल का सबसे पुराना स्तूप कौन सा है? तो बौद्ध काल के सबसे पुराने स्तूप की बात करते हैं तो वो हो जाएगा आप सभी का सांची स्तूप। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। करें कि बौद्ध काल का सबसे पुराना स्तूप सांची स्तूप है। यह मध्य प्रदेश में बेतवा नदी के पश्चिम में एक ऊंचे पठारी क्षेत्र में स्थित है। इसे सन उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बात करते हैं। आपसी का सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि कर्क रेखा भारत से होकर के गुजरती है किस राज्य से? तो सत्रह का जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि छत्तीसगढ़ से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट से कवर कर लीजिएगा, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन को बात करते हैं अठारह नंबर के 2022 तक कितने देश भारत के साथ अंतर्राष्ट्रीय स्थलीय सीमा साझा करते हैं? अठारह का जगह ए यानी कि सेवन, ठीक है ना। यहाँ पर है कि यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट से इसको आप लोग कवर अप कर लीजिएगा। अगला है कि भारत चीन सीमा को कितने सेक्टर में बांटा गया है? तो इससे बात की जाए सेक्टर में तो आपसी के तीन सेक्टर में बांटा गया है। चलिए इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर अप कर लीजिएगा कि चीन भारत का पड़ोसी देश है जिसके साथ भारत अपनी इतने किलोमीटर की सीमा साझा करता है। भारत भारत चीन सीमा तीन सेक्टर पश्चिमी मध्य पूर्वी में बटी हुई है। इस चीज़ को देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ अड़तालीस में अर्नेस्ट मैके ने उल्लेख किया कि हड़प्पा शहर लोथल में जल निकासी व्यवस्था के लिए नलियों को ईंटों से बनाया गया था। तो ट्वेंटी का हो जाएगा आप सभी का ए यानी कि पक्की ईंटों से बनाया गया था, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी ए हो जाएगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन है आप सभी का, ठीक है ना। तो यहाँ पर तो ये तो करवाई दिया गया भुगतान दिल्ली नगर, ठीक है, ये नहीं करवाया गया तो बाकी क्वेश्चन आप सभी के अगले दिन करवाए जाएंगे, ठीक है ना। बाकी क्वेश्चन आप सभी के अगले दिन करवाए जाएंगे। ये तो क्वेश्चन मैंने अलाउद्दीन खिलजी वाला कराई दिया, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं थोड़ा सा ट्वेंटी टू नंबर कि पुर्तगालियों द्वारा श्रीलंका की खोज किस वर्ष की गई थी? तो ये आपसे खोजा गया था पंद्रह सौ पाँच ईस्वी में, ठीक है ना। पंद्रह सौ पाँच आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। कहता पुर्तगालियों द्वारा की गई आ, की गई दक्षिण एशिया में श्रीलंका की खोज पंद्रह सौ पाँच ईस्वी की। हिंद महासागर के उत्तरवर्ती भाग में स्थित श्रीलंका द्वीपीय देश है। श्रीलंका भारत के दक्षिण में स्थित है। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री नंबर के क्वेश्चन का जगह डी यानी कि कह रहा है कि ब्रह्मांड की स्थित स्थिर अवस्था की संकल्पना के बारे में किस वैज्ञानिक ने विचार किया था? तो ट्वेंटी थ्री का जाएगा डी यानी कि फ्रेड फ्रेड हॉयल ने हॉयल ने। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर से कंप्यूटर विज्ञान में डाटा का खतरा उत्पन्न होता है जब क्या होता है? तो ट्वेंटी फोर का जगह सी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि पाइपलाइन रीड राइट एक्सेल का क्रम ऑपरेट के लिए बदल देती है।
बन्हाइल ना केवड़िया।
चलिए अगला क्वेश्चन आपसे का कि मुक्त बाजार अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण पहलू है, तो हो जाएगा आप सभी का ट्वेंटी फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि पूंजीवाद। पूंजीवाद ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। तो आज की इस क्लास को स्टूडेंट यहीं तक एंड करते हैं। आप सभी को क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज की क्लास आप सभी को अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। तो मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching my class.